So hello and welcome guys, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि SketchWare Studio में आप CardView को कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, अगर आपको नहीं पता तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें, क्योंकि मैं इस वीडियो में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें और लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए बिना टाइम गवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको डेमो दिखा देता हूँ गाइस। यहाँ पे तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं, ये आपको CardView दिख रहा होगा। यहाँ पे कोई भी लीनियर को राउंड वगैरह कुछ भी नहीं किया गया है, ये एक CardView है गाइस। CardView क्या होता है कि आपका जो आप क्या करते थे, लीनियर व्यू को आप राउंड करते थे, उसमें क्या होता था कि उसका मटेरियल कुछ और था, राउंड करते थे, लेकिन यहाँ पे CardView में एक अट्रैक्टिव आपका ऑटोमेटिक डिजाइन देखने को मिलता है गाइस। तो यहाँ पे ये CardView है गाइस। तो इस तरह के CardView आप कैसे SketchWare Studio में Create कर सकते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। बहुत ही आसान है गाइस, यहाँ पे सिर्फ आपको ब्लॉक सेट करने हैं, कोई भी ब्लॉक इंपोर्ट वगैरह कुछ भी नहीं करना है। SketchWare Studio में ये आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे बहुत सारे मेरे जो सब्सक्राइबर थे वो कमेंट कर रहे थे कि CardView कैसे Create करते हैं, उस पर वीडियो बनाओ। तो फाइनली मैं आपके लिए वीडियो लेकर के आ गया हूँ गाइस। आपका कोई भी और भी डाउट है तो मुझे कमेंट में आप बता सकते हैं, मैं उस पर भी वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूँगा। तो यहाँ पे चलिए हम देख लेते हैं, SketchWare Studio में जाएंगे गाइस। तो यहाँ पे जो SketchWare Studio में मैं यहाँ पे CardView ओपन कर रखा हूँ, तो यहाँ पे बैक कर लेता हूँ। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे SketchWare Studio में वर्जन देख सकते हैं, ये वाला वर्जन आप अगर आप नहीं डाउनलोड किए हैं तो मैंने इस पर ऑलरेडी वीडियो बना रखा हूँ। आप चाहें तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप चाहें तो वहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि ये 6.3.6 Androidbulb का वर्जन है गाइस। तो ये वाला वर्जन आप इंस्टॉल कर लें अगर आपने नहीं किया है तो, क्योंकि इसमें आपको एडवांस फीचर्स देखने को मिलता है कुछ गाइस। तो यहाँ पे CardView अगर Create करना है तो सिंपल सा हम क्या करेंगे, प्लस पे क्लिक करेंगे। प्लस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम एक न्यू प्रोजेक्ट Create करेंगे, जो कि यहाँ पे सेपरेट मैं आपको दिखाने वाला हूँ, इसलिए यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट हम Create करेंगे। तो चलिए हम इसका नेम दे देते हैं CardView। आप कुछ भी नेम दे सकते हैं गाइस, जो भी आपका प्रोजेक्ट का नेम है, जो भी आप जहाँ पे भी लगा रहे हैं वो आपका नेम रहेगा गाइस, ठीक है। अब यहाँ पे देख सकते हैं, मैं थोड़ा सा एक लीनियर व्यू को ले लेता हूँ आपको दिखाने के लिए, क्योंकि हम लीनियर व्यू को, ये CardView को सेंटर में दिखाएंगे, इसलिए हम लीनियर व्यू को लिया हमने। और यहाँ पे इसका जो है मैच पेरेंट कर देंगे, यहाँ पे हम विड्थ और यहाँ पे हम इसका ग्रेविटी कर देते हैं सेंटर हॉरिजॉन्टल और सेंटर वर्टिकल, ठीक है गाइस, ताकि हमारा जो CardView हम लेंगे यहाँ पे देख सकते हैं ये वाली CardView, एक मिनट गाइस, ये वाली CardView वो हमारा सेंटर में आ जाए। तो चलिए CardView को लेते हैं यहाँ पे और ये सेंटर में आ गया। थोड़ा सा हम क्या करते हैं कि यहाँ पे हम इसमें मार्जिन, मार्जिन जो होता है वो सेट कर देते हैं। मार्जिन हम कर देते हैं ट्वेंटी, वैसे इसमें सेट रहता है लेकिन फिर भी हम ट्वेंटी कर देते हैं।
और यहाँ पे हाइट जो हम लेना चाहते हैं, यहाँ पे हाइट हम कर देते हैं टू हंड्रेड, ताकि ये बड़ा हो जाएगा इस यहाँ पे। तो ये हमारा बेसिकली यहाँ पे CardView है, आप इसमें जो भी लेना चाहें वो ले सकते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं एक चीज़ आपको इंजेक्टर में आप देख सकते हैं कि इंजेक्ट इंजेक्ट में आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि एलिवेशन जो है इंजेक्ट किया गया है टेन डी पी और जो कॉर्नर है वो ट्वेंटी डी पी सेट किया गया। आप चाहें तो थर्टी भी कर सकते हैं या स्क्वायर ही CardView रखना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं, ठीक है। हम इसी तरह से रहने देते हैं, ठीक है। अगर आपको नहीं पता कि इस इंजेक्टर को कैसे यूज़ करते हैं, इंजेक्ट को कैसे यूज़ करते हैं, तो मैंने इस पर ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, आप चाहें तो देख सकते हैं। मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हो सके तो लिंक दे दूंगा, अदरवाइज आप सर्च कर सकते हैं यूट्यूब में, आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे कि चलिए हम एक टेक्स्ट व्यू ले लेते हैं, टेक्स्ट व्यू यहाँ पे ले लेते हैं और इस CardView का जो है CardView पे टैप करेंगे, उसका प्रॉपर्टीज में जाएंगे और यहाँ पे इसका जो ग्रेविटी है वो सेंटर हॉरिजॉन्टल और सेंटर वर्टिकल हम कर देंगे, ठीक है। तो ये करने के बाद हमारा जो है ये यहाँ पे नहीं आएगा सेंटर में, क्योंकि हमें लेना पड़ेगा एक यहाँ पे लीनियर, और लीनियर एज को लेने के बाद इसके अंदर हम करेंगे और इस लीनियर का हम जो कर देंगे centre horizontal centre vertical gravity, और यहाँ पे इसका जो हाइट है हम कर देते हैं मैच पेरेंट, ठीक है गाइस। तो ये हमारा CardView का ये आ गया। अब हम क्या करेंगे कि इसका जो है टेक्स्ट जो भी लेंगे आप टेक्स्ट यहाँ पे साइज थोड़ा सा इंक्रीज कर देंगे और बोल्ड कर देंगे। इस टेक्स्ट में आप कुछ भी टाइप कर सकते हैं, हम टाइप कर देते हैं यहाँ पे CardView, ठीक है गाइस। ये हो गया हमारा CardView. अब ये इस जो टेक्स्ट व्यू है हमारा, इसका वाइट कलर हम कर देते हैं, क्योंकि हम यहाँ पे जो CardView का बैकग्राउंड कलर है वो हम मतलब दूसरा चेंज करने वाले हैं। अब क्या करना होगा कि सबसे पहले यहाँ पे ऊपर में देख सकते हैं कि थ्री डॉट पे क्लिक करना होगा। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको लाइब्रेरी देखने को मिलेगा, लाइब्रेरी पे क्लिक करना है और सिंपल सा है कि ऐप कंपार्ट एंड डिजाइन वाले लाइब्रेरी को आपको यहाँ पे सिंपल सा अनेबल कर देना है, क्योंकि जितने भी एंड्रॉयड एक्स वाली जो लाइब्रेरीज वगैरह जो होते हैं वो आपको ऐप कंपार्ट अनेबल करेंगे तभी वर्क करेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे इवेंट में जाएंगे। इवेंट में जाने के बाद यहाँ पे सिंपल सा हम क्या करेंगे कि ऑन क्रिएट में जाएंगे कि जब हमारा एप्लीकेशन ओपन हो तो हमारा जो है CardView शो हो, इसलिए हम यहाँ पे डिजाइन कर रहे हैं गाइस। तो यहाँ पे क्या करेंगे कि सिंपल से यहाँ पे देख सकते हैं व्यू, आपको व्यू सेक्शन में यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा गाइस। ऑटोमेटिक यहाँ पे ब्लॉक जो है ऐड हो जाएगा गाइस। ये ब्लॉक तभी ऐड होगा जब आप CardView वहाँ पे ऐड करेंगे व्यू में, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे ये आपको चार पांच ब्लॉक आपको देखने को मिल रहा होगा। तो चलिए यहाँ पे हम क्या कर लेते हैं, सिंपल सा बैकग्राउंड को हम सेट कर देते हैं। CardView हम यहाँ पे सेलेक्ट कर देते हैं, CardView वन, और यहाँ पे बैकग्राउंड आप जो भी रखना चाहें आप रख सकते हैं। फिलहाल हम क्या करते हैं, यहाँ पे इंडिगो कलर करके हम यहाँ पे ये वाली कलर हम चूज कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद रेडियस तो ऑटोमेटिक वहाँ पे दिया हुआ था, आप चाहें तो दे सकते हैं, एलिवेशन चाहें तो दे सकते हैं। तो हम ये दोनों को यूज नहीं करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ओवर प्रिवेंट कॉर्नर ओवरलैप। यहाँ पे देख सकते हैं गाइस क्या कई बार क्या होता है कि कॉर्नर जो राउंड होता है वो राउंड में आपको कुछ देखने को मिल जाएगा शेडो इफेक्ट, और वो वाली थोड़ा सा अच्छा नहीं देखने में लगता है, तो ये वाला आपको प्रिवेंट करेगा। दूसरा यहाँ पे पैडिंग जो है आपका यहाँ पे थोड़ा सा बढ़ा देगा, अनेबल करवा देंगे तो यहाँ पे ये पैडिंग जो है सपोर्ट करेगा बढ़िया से, ठीक है। तो ये दोनों अनेबल कर सकते हैं। तो चलिए हम कर ही देते हैं। इसको क्या करना होगा, ये दोनों को आपको ट्रू कर देना होगा कि हमारा जब पैडिंग और ये जो है हमारा कॉर्नर जो है वो हमारा ट्रू रहे, ओवरलैप ना करे। तो ये हमारा सेट कर दिए, ठीक है। ये CardView हो गया आपका टोटली डिजाइन गाइस। तो सिंपल सा आएगा, जैसे कि आप लीनियर लेआउट को यूज करते हैं तो यहाँ पे उसी तरह से आपको CardView यूज कर सकते हैं। बस थोड़ा सा इसमें ब्लॉक सेट करने होते हैं गाइस, सिंपल सा आप डिजाइनिंग कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो CardView को आप SketchWare Studio में यूज कर सकते हैं, यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। हम आपको यहाँ पे लाइव आपको दिखा रहे हैं गाइस। इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करें, क्योंकि ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। जैसे कि आपको पता है कि मैं जितने भी वीडियो लाता हूँ, अधिकतर वीडियो, मैक्सिमम वीडियो जो मेरे रहते हैं वो रिक्वेस्टेड वीडियो होते हैं। तो आपका कोई भी डाउट है, किसी भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए स्केचवेयर से रिलेटेड या एआईडी से रिलेटेड, तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। मैं उस पर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा गाइस। और यहाँ पे धीरे धीरे करके सारे कमेंट का मैं वीडियो ज़रूर बता बनाऊंगा गाइस। तो वीडियोस को शेयर करें ताकि मेरे चैनल को और भी लोगों तक पहुंचे और वो सभी वीडियोस को देखें और मेरा भी इंटरेस्ट इसमें बना रहेगा इस। तो वीडियोस को शेयर करते रहिए, लाइक करते रहिए और कमेंट में बताना ना भूलें कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। तो चलिए हम देख लेते हैं, इसे इंस्टॉल होने के बाद हम आपको यहाँ पे दिखाएंगे गाइस कि CardView आपको कैसा देखने में नज़र आता है गाइस। यहाँ पे CardView आपको सिंपल सा यहाँ पे CardView बहुत ही अट्रैक्टिव नज़र आएगा गाइस। आप इसे डिजाइनिंग में यूज़ कर सकते हैं, एज ए बटन, बटन की जगह यूज कर सकते हैं, या आप चाहें स्लाइड बैनर की जगह यूज कर सकते हैं गाइस। अगर आपको स्लाइड बैनर वाली वीडियो चाहिए कि यहाँ पे जो होता है स्लाइड वाली, जो स्लाइड करते हैं वो वाली बैनर वाली वीडियो चाहिए, तो इस वीडियो को जितना हो सके उतना लाइक करें। मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा, मुझे कमेंट में आप ज़रूर बताएं कि उस पर वीडियो हमें चाहिए गाइस। तो चलिए हम इसे इंस्टॉल कर लेते हैं। ये हमारा रन हो चुका है गाइस, और चलिए हम इंस्टॉल कर लेते हैं गाइस और फिर हम आपको बताते हैं यहाँ पे। तो इंस्टॉल होने देते हैं थोड़ा सा। तो ये हो गया हमारा इंस्टॉल और यहाँ पे ओपन करते हैं गाइस। ओपन पे क्लिक करेंगे तो ये देख सकते हैं अट्रैक्टिव आपको CardView डिजाइन, आपको कॉर्नर भी ओवरलैप नहीं कर रहा है। तो देख सकते हैं ये अट्रैक्टिव आपको CardView दिखने को नज़र आ रहा होगा, यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा गाइस। तो I hope ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए ट्यूटोरियल के साथ। तब तक के लिए bye bye, tata, thanks for watching.